इस फिल्म में हमें कुछ आर्केलोजिस के बार में बताय गया है जो सभी चाइना के एक मगबरे के अंदर एक खास आर्टिफैक की तलाश में निकलते हैं लेकिन उसे डूढना इतना असान काम नहीं है उसे डूढने के लिए आर्केलोजिस को साथ अलग-अलग पत्थर में स एक सही पत्थर चुनना होगा तब उन्हीं आर्टिफैक मिल सकता है लेकिन अगर उन्होंने गलत पत्थर चुन लिया तो उनकी मित्ती भी हो सकती है तो क्या अकिलोजिस उस आर्टिफैक को ढून पाएंगे या उसे ढूनते ढूनते अपनी जानगवा देंगे यही हमें इस मूवी में जानने को मिलेगा और दोस्तों एक्स्प्लिनेशन की शुरुआ करने से पहले प्लीज मेरे वीडियो को लाइक जरू करें क्यूंकि काफी लोग वीडियो देखते पर बहुत कम ही लोग लाइक करते इसलिए अगर आपको वीडियो पसंद आती तो बस लाइक के बटन पर जरूर क्लिक कीजे और अगर आपको कोई मूवी एक्स्प्लिनेशन चीए तो मुझे कमन में जरूर बताए और चैनल को सब्सक्राइब करके मेरा मनोबल भी जरूर बढ़ाए ताकि मैं आपके लिए ऐसी और अंटेडेनिंग वीडियो पोस्ट कर सकूँ तो च चलिए शुरुआत करते हैं मूवी के एक्स्प्लिनेशन से फिल्म के शुरुआत में हम जूलिया नाम की एक आकिलोजिस को अपने सातियों के साथ एक मगबरे के अंदर आते वे देखते हैं जहां वो सभी उस आर्टिवाक को डोड़ने आये थे तब जूलिया को वहां वो पत्थर के पास आते हैं तब जूलिया एक पत्थर को चुनती है लेकिन दुर्बाग इसे वो पत्थर गलत होता है जिससे वहां की पूरी जगह तूटने लगती है तब ही जूलिया की दूसी साथ इको एक जरीलत तीर मोल के घाट उतार देता है जहां जूलिया भी अपनी मृत्ती हो जाती है अब हम 20 साल बाद का सीन देखते है जहां जूलिया की बेटी एली एक पाहड के अंदर किसी रस में तीजोरी के खोज में आई थी जो उसे मिल भी जाती है लेकिन उसे लेकर जब वो वापिस आ रही होती कि तब नोकदार किलो से बरा एक रोलर उसके पी जिनसे एली काफी बड़िया तरीके से लड़ती है और फिर अपनी तीजोरी को लेकर वाँ से भाग जाती है जिसके बाद वो उस तीजोरी को म्यूजियम को दे देती है क्योंकि नए चीजों की खोज करके उसे म्यूजियम को देना ही एली का काम है आब अगले सिन में को खोलती है तो उसमें उसे जूलिया की किताब मिलती है जो उसकी मृत्यू के बाद से लापता हो गए थी अब यह देखकर एली भाग हो जाती है वहाँ ही जूलिया ने उस किताब में उस आर्टिवैक के बार में कुछ कोड़ वर्स के साथ जानकरी लिखी थी साथ ही उस एक फ Dwней यह दिम नम का अदमी अध्य को फोन करकर के कहता है कि मैं तुम़ारी मा के काम को बहुत पसंद करता था मेरे पास तुम्हारे लिए भी एक काम है जिसे तुमारी मा ने अधूरह चोड़ दिया था इसलिए अगर तुम अपने मां के अधूर he decre काम को पूरा करना च चाहिना आती है जहां टीम ने उने बुलाया है ताओ एली की मुलाकाद नेतन नाम के आदमी से होती है जिसे एली पसंद नहीं करती यूँकि एक बार नेतन ने उससे आर्टिफाइक लेकर ब्लैक मार्केट में बेज दिया था और आप नेतन के टीम से मिले होने के कारण वो का भी साथ देने से मना करते हैं वहां से जाने लगती है पर नेतन के काफी जादा समझाने पर हो मान जाती है जिसके बाद सबी टेम के पास आते है जहां वो उन सभी को बताता है कि हमें उस आर्टिफाइक को लेने राजा के मगबरे में जाना होगा वहीं हमें वो आर्टि साथ इस काम में उनकी सबसे बड़ी मदद जूलिया की किताब करेगी क्यूंकि उस किताब में मगवरे के अंदर के सारे खत्रों के बार में लिखा हुआ है कि किस तरह से उन्हें खत्रों से बचकर आटिफेक्ट तक पहुचना होगा टीम अब आगे कहता है कि मुझे इस काम म में उस आटिफेक्ट तक ले जा सकती है जो सुनकर सारे लोग दंग रहे जाते है अब रार को जब सबी सो रहे होते कि तब ही उनके कैम पर कुछ लोग हमला कर देते जिससे एली और बाकी लटते तो है लेकिन उनकी ताधा जाधा थी और वो हर्त्यारों के साथ लाइस भी मिलता है इसलिए वो सबी उस रास्ते से आगे बढ़ना शुरू करते हैं वाही हम नेथन को देखते हैं जिसे उन लोगों ने जियान नम के आदमी के पास पकड़ कर लाया होता है वो सबी उससे पूछते कि क्या तुमारे ग्रुप में ऐली नम की लड़की भी मौजूद ह जिस पर वो जवाब हाँ में देता है तब जियान अपने एक साथी से कहता है कि जाओ और एली को पकड़ कर यहां ले आओ वाही दर एली और बाकी जब आगे बढ़ रहे होते तो उन्हें रास्ते में जियान और उसके साथी द्वारा लगाए वे कई सारे जाल दिखाई द लेते जिससे वो सबी बस्ते में आगे बढ़ रहे होते लेकिन अभी वहाँ जियान द्वारा बेजाओ एक आदमी आकर उन पर हमला करने लगता है पर एली उसे मार कर बेहोश कर देती है जिसके बाद वो बाकियों को रुका कर आसपास की इलाके की तलाशी लेने रखती है कि शायद वो लोग आसपास ही हो जिनोंने नेतन का अपरण की है ताब एली को एक जगा नेतन दिखाई देता है जिससे बंदी बनाय गया था लेकिन तब ही उसे एक आदमी देख लेता है और उसे बंदी बना कर जियान के पास लेकर आता है और तब चाला किसे एली नेतन क साथ भागने लगती है जहां अब जीयन के साथ ही अब उसका पीछा भी करते लेकिन तब तक अहली अपने बागी साथियों के पास आ जाती है जिसके बाद अब सभी आगे बढ़ने की तैयारी करते पर उनकी मुसीबत अभी टली नहीं थी क्यूंकि वह जीयन अंब उसके करते और जो भी अंजान इंसान यहां उस आर्टिफाक को चुराने की इरादे से आता है हम उसे मार देते और इजबेल की मिट्व गलती सी हुई थी हम उसके लिए माफी मांगते तो क्या आप तुम हमारा साथ दे कर उस आर्टिफाक को लाने में हमारी मदद करोगी जैसा तुमें इस काम के लिए रखा है कि तुम वो आर्टिफाक मुझे ला कर दो हीसल में चाहता हो कि जैसी एली को आर्टिफाक मिलेगा तुम उससे वो चीन कर मुझे दे देना जीस पर मजबूरान नेतन को मानना पड़ता है क्योंकि एली के उसे बचाने के बाद वो उसे पस जाते हैं लेकिन वहां का गेट खोलने के लिए पहली को पूरा करके लेवर को गुमाना होगा ताब एली जुलिया की किताब के मदद से पहली को समझते हुए उन तीन लेवर को उनकी स्विक्वेंस के अनुसर गुमाती है जिसे वो सभी वहां लगे सारे जाल से बच जाते और फिर मगबरे के अंदर जाने का रास्ता खोल जाता है जो देखर सभी एकदम खुश हो जाते पर अब मगबरे के अंदर जाने से पहले जियान एली से कहता है कि हमें कुछ मंतर पढ़ने होंगी ताकि अंदर के गार्डिन को पता चले कि तुम उस आर्टिफैक को सुरक् मिल जाए आप इसके बाद सारे लोग मगबरे के अंदर चले जाते जहां हर तरफ जाल बिचे होते लेकिन एली अपनी मा की किताब के मदद से सारे जालों से बचते हुए आगे बढ़ रही होती है पर दुरबा आगे से एक जहरीली तीर बौनी को लग जाती है जिससे वो तरबते हुए वही मारा जाता है जो देकर अली को काफी बुरा लगता है कि वो किताब होने के बावजूद भी बौनी को जाल में फसने से नहीं बचा सकी लेकिन फिर भी बाकियों के कहने पर उसे आगे बढ़ना पड़ता है आप थोड़ी दूर आने के बाद नेतन अली क वो सारी बात बता देता है जो उसे टिम ने का है कि जैसे ही एली वो टूल लेकि वो उसे जीन कर टिम को दे देगा लेकिन नेतन कहता है कि मुझे टिम पर काली या ब receptive नहीं बलखी किसी और चीज के लिए बही आया और कुच बी हो मार्टिफेक उसे नहीं देंगी जिस पर हैली मान जाती है वहाई अब टीम हैली से उसकी किताब लेकर खुदी आगे चला जाता है मानों किसी और चीज की तलाश में आया है हो इधर हैली और बाकी दूसी तरफ से आगे बढ़ रहे होते तब एक जगह हैली को उसकी मा का लॉकेट दिखाई देता है जिसे लाने के लि पहुचाएगा ताब एली किताब पढ़कर सही पत्तर का पता लगाने की कोशी करती है लेकिन किताब में बस इतना लिखा होता है कि ये आटिफैक की योद्धा की चीज है पर सही पत्तर के बार में कुछ भी नहीं लिखा होता पर तब भी एली उन पत्तरों की सीक्वेंस क को समझ कर सही पत्तर चोन लेती है जिससे उसे वहाँ एक दिल के आकर का चमकता हुआ पत्थर दिखाई देता है जो देखकर वो खूश हो जाते है कि उन्हें आर्टिफैक मिल गया लेकिन उन्हें समझ नहीं आता कि किताब में तो लिखा था कि आर्टिफैक योद्धा की आया था दूसी तरह वैली और नेतन दोनों भी असली आर्टिफैक को उस पत्तर की मदद से डूण रहे होते है पर तब ही माँ टीम आकर उनसे पत्तर चीन लेता है योगि ये पत्तर भी कीमती है जिसे ब्लैक मार्केट में बेचा जा सकता है और जैसी वो पत्तर लेता है उसमें से रोशनी निकलकर मगबरे के गार्डियन को जगा देती है और फिर वो गार्डियन सभी से लड़ना शुरू कर देते है ता बे देकर टिमवा से भाग जाता है और एली और नेतन उस गार्डियन से लड़कर उसे मार देते है जिसके महरते ही सामने बना एक मिलती है जीस से उन्हें समझाता है कि असली आर्टिफैक यही तलवार है और अब उस आर्टिफैक के अपनी जगह से हिलती ही पूरा मगबरा डेहने लगता है इसलिए अब आली और बाकी तुरंद मगबरे के बाहर आ जाते है लेकिन पत्थरों में दफकर टिम मारा जाता है आब बाहर आने के बाद आली वो तलवार जियान को दे देती है जिसे पाकर वो उसका धन्यवाद करता है और उन सबी से कहता है कि तुमें जो चाहिए वो मांग सकते हो जीस पर आली कहती कि मुझे और मगबरे की तलाशी लेनी है ताकि ऐसी और खुछ कर सकूँ जीस पर ज चैनल को सबस्काइब करके सपोर्ट करना ना भूलें मिलते हैं अगले एक्स्पिनेशन वीडियो में तब तक लिए धन्यवाद दोस्तों